तो चलिए जी, ग्रीन शू ऑप्शन होता क्या है एक्चुअल में? इसका नाम क्या है? ये हरे कलर के जूते, ग्रीन शू, मतलब ये क्या एक्चुअल में क्या हुआ कि ये यूरोप या यूएसए की एक कंपनी हुआ करती थी, आई थिंक यूरोप की थी, जिसका नाम था ग्रीन शू लिमिटेड। तो ये सबसे पहले इस कंपनी ने ये सिस्टम शुरू किया था by the name of green shoe, ठीक है। इंडिया में भी कुछ एक पब्लिक इशू ऐसे आए over a period of time, Tata का भी एक इनमें से इंक्लूडेड है, टाटा मोटर्स का ही था शायद, जिन्होंने ग्रीन शू ऑप्शन को फॉलो किया। बहुत ज्यादा चलता नहीं है, मैंडेटरी नहीं है, ऑप्शनल है और ज्यादा हमारे यहाँ चलता नहीं है। <clears throat> अब इस ग्रीन शू ऑप्शन में होता क्या और ये क्यों अपनाया जाता है, सोच के देखो, कल्पना करो एक ऐसी सिचुएशन की, अगर मैं कहूँ नोट करने की जरूरत नहीं है, केवल अपने सामने वैसे ही रखना है इसे। अगर मैं कहूँ कि सिचुएशन ये है कि इशू हो रहे हैं एक लाख शेयर्स, बट एप्लीकेशन आ रही है पचास लाख शेयर्स की, ह्यूज ओवर सब्सक्रिप्शन आ रही है। अब होगा क्या, कंपनी कुछ एक को प्रोराटा करेगी, बाकियों को रिजेक्ट कर देगी, ठीक है। अब कंपनी ने रिजेक्शन किया, वो जो रिजेक्शन लेके बैठे हुए हैं वो शेयर लेना जरूर चाहते हैं, तो अब शेयर किस दिन लेंगे, जिस दिन लिस्टिंग होगी। तो लिस्टिंग वाले डे वो तैयार बैठे हैं कि जैसे ही लिस्टिंग होगी हम ये शेयर उठा लेंगे। इतनी बात क्लियर। अब क्या मैं कह सकता हूं ऐसे तो वो लिस्टिंग वाले दिन शेयर का प्राइस बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। हाँ, तो अब पता लगा शेयर ओपन हुआ और खुला सीधा डबल पे, ट्रिपल पे, चार गुना पे, पॉसिबिलिटी है बिल्कुल यस। फिर जब उसमें प्रॉफिट बुकिंग होगी तो फिर जो उन्होंने दुगने तिगुने दाम पे खरीदा वो सीधा नीचे गिरेंगे, तो इन्वेस्टर का कॉन्फिडेंस लूज होगा। इस कॉन्फिडेंस को मेंटेन रखने के लिए देयर इज अ सिस्टम कि एक प्राइस को मैकेनिज्म करने का, प्राइस को मैनेज करने का एक सिस्टम बनाया जाए। अब उस सिस्टम में क्या होता है कि अगर कंपनी एक्सपेक्ट कर रही है कि ओवर सब्सक्रिप्शन होने वाला है बहुत ज्यादा, तो इसका मतलब है आप प्राइस को मैनेज करना पड़ेगा। अब मैनेज कैसे किया जाएगा, कंपनी क्या करेगी, सबसे पहले ढूंढेगी वो प्रमोटर्स या फिर वो प्री इशू शेयर होल्डर्स जिनके पास पांच परसेंट से ऊपर के शेयर्स हैं, और उनको कहा जाएगा कि भैया हमें कुछ शेयर उधार दे दो, लेंडिंग कर दो। पंद्रह परसेंट तक शेयर्स उठाए जाएंगे, यानी कि एक लाख अगर शेयर इशू हो रहे हैं तो इसका मतलब पंद्रह हजार शेयर उठाकर ये दे दिए जाएंगे किसको, लीड मैनेजर, जिसे हम यहां पर कहते हैं स्टेबलाइजिंग एजेंट को। स्टेबलाइजिंग एजेंट का काम होगा प्राइस को स्टेबलाइज करना। तीस दिन तक स्टेबलाइजिंग एजेंट प्राइस को स्टेबलाइज करने का काम करता है। अब कैसे काम करता है देखिएगा, इसको हमने उधार दे दिए पंद्रह हजार शेयर, पब्लिक को एक लाख शेयर अलॉट कर दिए, पंद्रह हजार शेयर इसके पास है। अब आया लिस्टिंग का दिन। लिस्टिंग का दिन जो इशू प्राइस था सौ रुपए, वो लिस्ट हुआ एक सौ बीस पे मान लीजिए। अब ये स्टेबलाइजिंग चाहता है, एजेंट चाहता है कि प्राइस को मैनेज किया जाए, ट्वेंटी परसेंट एक ही दिन में बढ़ गया भाई साहब, क्या किया जाए? तो इसके पास जो पंद्रह हजार शेयर थे ये मार्केट में उनकी सप्लाई निकाल देगा। जैसे ही मार्केट में शेयर आ गए, मतलब जैसे ही स्टॉक एक्सचेंज पे शेयर आ गए, क्या मैं कह सकता हूं शेयर बेचेगा, सप्लाई बढ़ेगी तो डिमांड कम होगी, डिमांड कम होगी तो प्राइस नीचे आएगा, यस।
अब इसने जब शेयर बेचे तो अमाउंट क्रेडिट में आया, मतलब अमाउंट आएगा, शेयर बेचने पे अमाउंट आएगा, वो सारा एक GSO bank account, green shoe option bank account नाम से एक सेपरेट अकाउंट खोला जाएगा, सारा अमाउंट यहाँ पे क्रेडिट हो जाएगा। अब प्राइस नीचे गिरना शुरू हुआ, गिरते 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 मान लीजिए प्राइस लगभग इशू प्राइस के बराबर आ गया। ओहो, अब इस टाइम क्या करेगा, जो बैंक अकाउंट में पैसा पड़ा हुआ है उससे ये शेयर्स बाय करना शुरू कर देगा, कौन? स्टेबलाइजिंग एजेंट। अब जब ये बाय करना शुरू करेगा तो शेयर्स कहां आएंगे, एक जीएसओ डीमैट अकाउंट खुलेगा, वहां पर आ जाएंगे और धीरे धीरे प्राइस ऊपर जाने लग जाएगा। सिमिलरली इसी तरीके से जब जब प्राइस ऊपर जाएगा एक सर्टेन लेवल से, जो ये डिफाइन करेगा स्टेबलाइजिंग एजेंट, ये शेयर बेचना शुरू करेगा। फिर जब जब शेयर नीचे, प्राइस नीचे आएगा तब तब ये शेयर खरीदना शुरू करेगा। ये प्रोसेस तीस दिन तक चलती रहेगी। डिमांड सप्लाई का एक खेल अगर लगातार तीस दिन तक चलता रहेगा जब तक कि फाइनल तीस दिन में प्राइस स्टेबलाइज ना हो जाए। अब तीस दिन का अंत हुआ, तीस दिन के बाद रिजल्ट हमारा क्या हो सकता है कि शायद डीमैट में ऐसा हो कि सात हजार शेयर बचे हों और जीएसओ बैंक अकाउंट में आठ हजार शेयर्स को बेचकर उनका अमाउंट पड़ा हो, शायद मान लीजिए ऐसा हुआ। तो अब ये जो सात हजार शेयर्स हैं जिनसे आपने उधार लिए थे, पहले बात तो उन्हें वापस कर दो, यानी कि प्रमोटर्स वगैरह को कितने दिन में, दो दिन के अंदर अंदर, तीस दिन खत्म होने के दो दिन के अंदर अंदर। अब ये जो आठ हजार शेयर का अमाउंट है, शायद इसमें एक प्रॉफिट एलिमेंट हो। वो जो प्रॉफिट एलिमेंट है ना, क्योंकि आपने सौ का, सौ रुपए का इशू प्राइस था, आपने तो एक सौ बीस, एक सौ दस, एक सौ बारह, एक सौ आठ में बेचा होगा। तो अगर आपने प्रॉफिट एलिमेंट कोई भी कमाया है तो वो profit element investor protection fund के अंदर जमा हो जाएगा। और फिर जो इशू प्राइस के बराबर जो अमाउंट था, उठा के इशू प्राइस के बराबर अमाउंट आप कंपनी को दे दोगे। अब इनसे आपने उधार कितने लिए थे, पंद्रह हजार शेयर, इनको दिए कितने अभी, सात हजार शेयर। कंपनी क्या करेगी, बाकी के आठ हजार शेयर्स फर्दर इशू करके अब क्या करेगी, पांच दिन के अंदर अंदर फर्दर शेयर्स आठ हजार अपने प्रमोटर्स को वापस कर देगी, ताकि उनसे पंद्रह हजार शेयर लिए हैं तो पंद्रह हजार प्रमोटर या प्री इशू शेयर होल्डर को वापस भी करना है। पूरे सिस्टम का बस उद्देश्य है प्राइस को स्टेबलाइज करना तीस दिन के अंदर। और, और ये तीस दिन के बाद क्या होता है, जो शेयर जीएसओ डीमैट अकाउंट में है दो दिन के अंदर वापस कर दो, जो बैंक अकाउंट में है उन्हें बेचो, सर्टेन पोर्शन इन्वेस्टर प्रोटेक्शन में और बाकी पोर्शन कंपनी को रिटर्न करके कंपनी उनसे शेयर खरीदकर बाकी शेयर्स, बाकी जो शेयर्स प्रमोटर से लिए हुए हैं वो प्रमोटर्स को लौटा देती है। This is called green shoe option.